जिंदगी में पहली बार कैट फाइट देखा, वो भी आंखों के सामने। जिस तरह एक गंजेड़ी गांजा सूंघ के बता देता है, अरे बेबी चलो तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है, बहुत बड़ा।
मैं इस हाथी में बैठ के टुकड़ो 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 करके भागूंगी। भाभी ये हाथी है, घोड़ा नहीं है, रखो इसे।
दोस्तों आज हम आके पहुंच गए हैं aadi mahotsav के इस मेले में, जहां अंदर घुसते ही हमारा स्वागत गाजे बाजे के साथ किया गया, जिसे देख हमें बहुत खुशी हुई। अंदर घुसते ही हमने देखा कि मादाओं को आकर्षित करने वाले और नरों का जेब खाली करने वाले बहुत सारे ऐसे स्टॉल लगे हुए थे। और हमारी कोशिश ये थी कि हमारी जो मादा है, आई I mean mean, हमारी जो वाइफ है, उनकी नजर किसी महंगे स्टॉल में ना पड़ जाए। पर ये क्या, सामने तो कपड़े का एक स्टॉल लग रहा है। इससे पहले कि हमारी बीवी की नजर उसके ऊपर पड़े, हमें जल्द से जल्द कुछ करना पड़ेगा। अरे बेबी चलो तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है, बहुत बड़ा।
आओ तुम कितने अच्छे हस्बैंड हो।
ओ मैडम, ओ मैडम सुनो तो, आपको यहाँ से जो भी उठाना है उठा लो। मैं तो कहता हूँ ये सारे ही उठा लो, सारे मेरे तरफ से गिफ्ट है आपके लिए।
ऐसे करके पानी पीऊंगी।
ओके एक काम करो, इसका दस पीस उठा लो।
मैं इस हाथी में बैठ के टुकड़ो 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 करके भागूंगी। भाभी ये हाथी है, घोड़ा नहीं है, रखो इसे। भैया एक काम करिए, सब कुछ पैक कर दीजिए। टोटल बिल कितना हुआ बताइए।
चौबीस हजार रुपए। चौबीस हजार? जी हाँ। ला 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 ला। दोस्तों आज हमने सीखा कि जिंदगी में कभी ओवर स्मार्ट मत बनो। आज मुझे पता चला कि हर छोटी चीज सस्ती नहीं होती। फिर वहां मौजूद एक सेल्फी पॉइंट में हमारी बहन और हमारी बीवी पहुंच जाते हैं और वहां बहुत अच्छी अच्छी सेल्फियां लेते हैं।
क्या मैं इसे निकाल के ले जाऊं? ये आज मैं दो नंबर करके आई। जाने दो, वो टाइट नहीं निकल रहा है। मैं लग रही हूँ ना मैं सवा हवाई, और मैं लग रही हूँ ना मैं सवा हवाई की ननद।
अरे चलो यार, क्या टाइम पास कर रहे हो दोनों। अब हमारी वाइफ का मन किया कि थोड़ा पेट पूजा किया जाए और हम आ गए इस स्टॉल पे जहाँ पे मिल रहा था डिलीशियस बिरयानी। और हमारी बहन ने बोला कि सिर्फ एक ही प्लेट मंगाते हैं, मील बांट के तीनों खाएंगे ताकि उससे प्यार बढ़ेगा। जिस तरह एक गंजेड़ी गांजा सूंघ के बता देता है कि इसकी क्वालिटी सही है कि नहीं, उसी तरह हमारी बहन ने भी बिरयानी सूंघ के बता दिया कि बिरयानी सही है। फिर जैसा ही मैंने अपना हिस्सा लेने के लिए चम्मच डाला, जिंदगी में पहली बार कैट फाइट देखा, वो भी आंखों के सामने। और हमारी बहन ने तो एक साथ दो दो चम्मच से खा के इतिहास बना दिया। अबे कम से कम एक चम्मच तो मुझे दो रे। जो भी उन दोनों के रास्ते में आया सब उठा के खा गए दोनों। इतना कि कचड़े के डब्बे से भी कुछ उठाने के फिराक में थे दोनों। अरे पागल लोगों, कम से कम इसको तो छोड़ दो, कचड़े का डब्बा है ये।
जैसा कि आप सबको पता होगा कि हमारे शहर का नौजवान siddy dash बहुत अच्छे वीडियोस बनाता है और हमें उसे प्रोत्साहित करना है। फेसबुक में उसके पेज को फॉलो करना है और यूट्यूब में सब्सक्राइब करना है।
दोस्तों हमारी जिंदगी और इस ढोल में कोई फर्क नहीं, कोई भी आके कभी भी बचा के चला जाता है। मेरे इतने सारे पैसे खत्म करने के बाद भी हमारी बीवी खुश नहीं थी। वो चाहती थी कि कुछ और पैसे लुटाए जाएं, पर मेरी कोशिश ये थी कि अगले दो मिनट में कैसे भी इस महिला को लेके मैं मेले से बाहर निकल जाऊं।
अरे बाबू ये फायर ब्रिगेड की गाड़ी यहाँ क्या कर रही है?
अरे ये उन महिलाओं के लिए है जिनको आग लगी रहती है अपने हस्बैंड का पैसा बर्बाद करने की।
शट अप बाबू,
फिर बाहर निकलते ही हमारी नजर एक बाबा के ऊपर पड़ी। अरे बाबा ये सब क्या है जरा बताएंगे?
बेटा दुनिया की सारी समस्याओं का हल है मेरे पास, मेरी ये अंगूठी पहनो और सारे समस्या का समाधान हो जाएगा आपका।
अच्छा तो बाबा ऐसी कोई अंगूठी दो ना जिससे हमारी बीवी हमारी सारी बात माने और हमारे खर्चे कम कराए।
बेटा एक काम कर, तुझे ऐसी अंगूठी अगर दुनिया में कहीं भी मिल गया ना तो मेरे लिए भी एक ले लेना। ले नंबर नोट कर ले मेरा।
मेले के बाहर आने के बाद हमारी नजर एक स्टॉल पे पड़ी जहाँ पे कुरकुरे मोमोज सेल हो रहा था। भाई आज तक हमने पनीर मोमोज, चिकन मोमोज, वेज मोमोज देखा था, ये कुरकुरे मोमोज क्या होता है? तो चलो लगे हाथ आज ट्राई कर लेते हैं। क्या आपके शहर में मिलता है ऐसे कुरकुरे मोमोज? कमेंट करके जरूर बताना। यार सीरियसली टेस्ट तो बहुत गजब है यार। ओए आप इधर देखना भी मत, हाँ? अंदर मेले में मुझे एक चीज भी नहीं दिया आप दोनों ने खाने को।
एक तो दे दो यार, ऐसा मत करो।
लो लो मैडम खा लो, इतना भी बुरा नहीं हूं मैं आप लोगों की तरह।
उई माँ, मेरा मुंह जल गया।